हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। मैं एक और न्यू वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हूं। तो आज का वीडियो का टॉपिक जो है वो है best food for post workout, जिससे क्या होगा आपकी रिकवरी काफ़ी फास्ट हो जाएगी और आप नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर हो जाओगे। फिर चाहे आपका गोल जो है वो मसल्स बिल्डिंग हो या फिर फैट लॉस हो या फिर वेट लॉस हो, तो ये फूड आपकी काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। तो इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखना। जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दो, जिससे क्या होगा आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और जो मेरे को अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं कर रहे तो ये मेरा Instagram अकाउंट है, आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
तो friends, as all you know कि जब हम workout करते हैं, स्पेशली स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, तो हमारी बॉडी में जो स्टोर ग्लाइकोजन होता है वो एज अ एनर्जी यूज़ होता है, और सेकंड चीज़ जो हमारे मसल्स टिश्यू होते हैं वो ब्रेक डाउन होते हैं। तो ग्लाइकोजन को रिफिल करने के लिए हमें कार्बोहाइड्रेट्स की ज़रूरत होती है और मसल्स टिश्यू को रिपेयर करने के लिए हमें प्रोटीन की ज़रूरत होती है। तो इससे हमें ये तो पता चल गया कि हमें post workout में जो एक राइट कॉम्बिनेशन बनेगा वो हमारा प्रोटीन प्लस कार्ब्स बनेगा। अब काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि उनको किस रेशियो में प्रोटीन और कार्ब्स लेना चाहिए। तो आपका जो करेक्ट रेशियो है वो है थ्री इस टू वन। अगर आप प्रोटीन ले रहे हैं तो आपको उसका तीन गुना कार्ब्स लेने हैं, बट आपका अगर कोई गोल है तो आप थोड़ा ऊपर नीचे जा सकते हैं। मैं एक सजेशन ये दूंगा कि आप post workout meal में अपने गुड फैट्स कंज्यूम ना करें। उस क्यों? क्योंकि वो आपके न्यूट्रिएंट्स वैल्यू को स्लो डाउन कर देगा, जिससे आपके न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्प्शन है वो कम हो जाएगी। तो मैं आज की वीडियो में यही बताऊंगा कि जो बेस्ट फूड हैं आपके post workout में वो क्या-क्या होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आप डाइट में यूज़ कर सकते हैं अपनी, वो है एग। तो एक एग में आपको 5.5 ग्राम अप्रॉक्स प्रोटीन मिल जाएगा। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप post workout में योक कंज्यूम ना करें। तो जो बचा हुआ एग का पोर्शन है उसमें आपको अप्रॉक्स थ्री ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा। और एग्स का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि इसमें सारे हमारे को एसेंशियल अमाइनो एसिड्स मिल जाते हैं और साथ ही साथ हमारे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं प्लस विटामिन्स भी ईजिली अवेलेबल मिल जाती हैं। और एग्स आपको मार्केट में ईजिली अवेलेबल भी हो जाएगा। बस आपको अगर ध्यान रखना है तो किस बात का ध्यान रखना है कि आपको एग जो है वो रॉ फॉर्म में नहीं कंज्यूम करना, फिर चाहे आप एग को किसी भी कुक फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। सेकंड फूड आइटम जो आप ले सकते हैं वो है आपका मिल्क। मिल्क एक कम्प्लीटली फूड है जिसमें आपको मिलता है एक हाई रिच प्रोटीन। ये आपको बहुत सारे विटामिन और मिनरल के साथ साथ पोटेशियम और सोडियम भी मिलता है, जो कि आपकी रिहाइड्रेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। ये आपके मसल सोरनेस होने से भी बचाता है, इसलिए post workout में एक बेस्ट सोर्स हो सकता है आपका मिल्क। थर्ड फूड आइटम जो आप post workout में यूज़ कर सकते हैं अपनी, वो है आपकी फ़िश। फ़िश जो है एक लीन प्रोटीन सोर्स है और ये लीन प्रोटीन सोर्स के होने के साथ साथ इजी टू कुक और इजी टू डाइजेस्ट है।
ये आपके हाई रिच न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं इसमें, जो कि है आपका ओमेगा थ्री। ओमेगा थ्री आपका क्या करेगा, वो आपके जॉइंट पेन्स होने से काफ़ी हेल्पफुल करता है और ये आपकी मसल्स रिकवरी को भी, जो आपके मसल्स टिश्यू डैमेज होते हैं उनको रिकवर करने में भी काफ़ी हेल्प करता है। तो आप थर्ड जो यूज़ कर सकते हैं फूड वो है आपका फ़िश। फोर्थ फूड आइटम जो आप अपनी post workout meal में यूज़ कर सकते हैं वो है आपका चिकन। आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको चिकन ब्रेस्ट यूज़ करना है। चिकन ब्रेस्ट इसलिए क्योंकि उसमें होता है high source of protein and low fat, तो इसमें आपको चिकन ब्रेस्ट यूज़ करना है। इससे क्या होगा कि इसमें आपके बोन जो है उसको काफ़ी हेल्प मिलती है और ये आपके जो मसल्स टिश्यू डैमेज होते हैं उनको रिपेयर करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो आप फोर्थ फूड आइटम यूज़ कर सकते हैं अपना चिकन। अब हम बात करते हैं अपने फिफ्थ आइटम की फूड में जो आप यूज़ कर सकते हैं post workout meal में, वो है आपका वे प्रोटीन। जी हाँ, तो वे प्रोटीन में क्या होता है, इसमें आपका एल लूसिन पाया जाता है जो कि काफ़ी हेल्पफुल होता है आपके मसल्स को रिकवर करने में जो अमाइनो एसिड्स होता है। और इसको आप इजी टू कैरी कर सकते हैं कहीं भी आप अपना workout करने के बाद वाटर में वन स्कूप यूज़ करके आप इसको ड्रिंक कर सकते हैं और ये आपकी डायरेक्ट ब्लड स्ट्रीम में मिक्स हो जाता है अच्छे से, जो कि आपको अच्छे से प्रोटीन एब्जॉर्ब मिलता है और ये इजी टू डाइजेस्ट होता है। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो ये आपके फूड से I know कि ऑलमोस्ट यही सारे फूड हर कोई बता रहा है, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में जो मैं इस वीडियो का सेकंड पार्ट लाऊंगा उसमें इससे हट के फूड होंगे जो आपको शायद ही पहले कभी किसी ने बताए होंगे। तो वीडियो जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं हम अपनी इसके सेकंड वीडियो में, तब तक be safe, stay home, bye.